नमस्कार, मैं Ram Verma एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं इस सीरीज में जो मैंने तैयार की है आपके लिए, जिसका नाम होगा विजुअलाइजेशन। मैं पिछले 20 सालों से लोगों की हेल्प कर रहा हूं अपनी टेक्निक से, जिसका नाम है सबकॉन्शियस री इम्प्रिंटिंग। इन टेक्निक्स के द्वारा मैं हेल्प करता हूं कि किस तरह से लोग अपने मेमोरी को, अपने माइंड को या अपने सबकॉन्शियस माइंड को एम्पावर करें और वो उन चीज़ों से पीछे छुड़ा लें जो उनके लिए इरेलीवेंट है, बेकार की चीज़ें। इस छोटी सी वीडियो में मैं आप, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि किस तरह से आपकी मेमोरी या आपका विजुअलाइजेशन आपकी सेहत को खराब कर सकता है या ठीक कर सकता है। मेडिकल साइंस ने ये प्रूव किया है कि जो भी हमारा थॉट होता है, जो भी हमारे पास हमारी मेमोरी होती है, जो भी हमारे पास सबकॉन्शियस के इम्प्रिंट्स होते हैं, वो तय करते हैं कि हमारी सेहत कैसी होगी किसी भी टाइम पर। पर आप ये कहेंगे सेहत तो नतीजा है हमारी एक्सरसाइज का, हमारे अभ्यास का, शारीरिक मेहनत का और हमारे खाने का, बिल्कुल उनका भी है। लेकिन मैं आपको बताऊं, हमारा खाना और हमारी हवा सिर्फ हमारी वेलनेस के लिए 15 टू 20 परसेंट काम करती है, बाकी है हमारे थॉट। क्या आप जानते हैं कि अगर आपका थॉट बदल जाए तो इमीडिएटली आपकी सेल्स डिफरेंट तरीके से काम करने लगती हैं। इतना ही नहीं, आपका बॉडी का मीडियम बदल जाता है, एसिडिक बन जाता है। जैसे ही आपका थॉट बदलता है, आपके टेम्परेचर, आपकी एनर्जी, आपके शुगर लेवल बदल जाता है। अगर इतना इंपॉर्टेंट है ये सब चीज़ें, तो फिर हम ये क्यों नहीं मान लेते कि हमारे पास जो बड़ा हिस्सा है वो है हमारा मस्तिष्क, जो हमारी सेहत को कम से कम 80% कंट्रोल कर रहा है, तो उसको हम ठीक कर लें। यही मैं अपनी वेलनेस की वर्कशॉप में भी सिखाता हूं, जिसको कभी भी आप अटेंड कर सकते हैं। जब हम ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें और जिसमें हेल्थ आता है बड़ा इंपॉर्टेंट, तो विजुअलाइजेशन को वहां कैसे यूज करें। सबसे पहले आप ये देखें कि आपके पास कोई ऐसा सिग्निफिकेंट इमोशनल एक्सपीरियंस तो नहीं पड़ा जो आपको तंग कर रहा है। ये पाया गया है कि जितने भी कैंसर पेशेंट हैं उनमें अधिकांश लोगों के पास एक चीज़ कॉमन पाई गई, वो ये था कि उनके पास उनके पास्ट में कोई ना कोई पेनफुल इवेंट पड़ी थी, जिनको नाम भी दिया गया। अगर आप गूगल पर आ, सर्च करेंगे उसका नाम दिया गया एस ई ई, यानी कि सिग्निफिकेंट इमोशनल एक्सपीरियंस। कहीं ना कहीं उन लोगों ने अपनी लाइफ में सिग्निफिकेंट इमोशनल एक्सपीरियंस को विजुअलाइज करके अपने दिमाग के अंदर रखा हुआ, अपने मस्तिष्क के अंदर रखा हुआ है। और वो मस्तिष्क के अंदर रखा हुआ पैटर्न बेसिकली हमेशा एक रेगुलर वे में स्ट्रेस पैदा कर रहा है, एंग्जाइटी पैदा कर रहा है, और ये स्ट्रेस ही बेसिकली ट्रांसलेट हो जाती है हमारी बॉडी में बीमारी के रूप में। सो बेसिकली जो भी हमारे दिमाग में मेमोरी है उसका जो बॉडी के ऊपर एक लिंग्विस्टिक असर है, यानी कि जो बॉडी का अपना रिस्पॉन्स है, उसका नाम ही डिजीज है, उसी का नाम बीमारी है। और अगर हम ये कहें कि डिसीज की फुल फॉर्म अगर आप देखते हैं या इसको आप दो पार्ट में तोड़ते हैं तो इसका नाम है डिसईज, यानी कि जब भी आपके मस्तिष्क में आपकी ईज कम होगी, यानी कि जब आप सरल नहीं होंगे, जब आप खुश नहीं होंगे अपने दिमाग के अंदर, तो वो डिजीज के रूप ले लेगी। अब सवाल उठता है कि हेल्थ के लिए आप क्या करें। सबसे पहले एक बार फिर उसी तरह से देखें कि आप थोड़ी पिक्चर आपने सामने बनाई है जहां पर आप अपने आप को हेल्दी देखें।
जरूरी यहाँ पर यह है कि वो पिक्चर्स बहुत ही कलरफुल होनी चाहिए, ये मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था। इसके साथ आपको कुछ और भी चीज़ जोड़नी होगी कि किस तरह से आप उन पिक्चर्स के साथ आइडेंटिफाई करते हैं। तो इंपॉर्टेंट ये है कि जब भी आप अपनी बॉडी के बिहेवियर को, उसकी कैपेबिलिटी को और उसकी कैपेबिलिटी को बदलना चाहते हैं, यानी कि आप शरीर में जितनी भी आपकी पोटेंशियल है अगर आप उन्हें पॉजिटिवली यूज करना चाहते हैं तो ज़रूरी है कि आप जो सामने पिक्चर बना रहे हैं अपनी, किसी भी मेंटल स्क्रीन पर बना सकते हैं या फिर आप इमेजिन कर सकते हैं आपके सामने एक स्क्रीन है जहां पर आप अपने आप को हेल्दी देखिए, स्लिम देखिए, एनर्जेटिक देखिए, अपने कंधों में आत्मविश्वास देखिए, चेहरे को चमकता हुआ देखिए, आंखों में चमक देखिए, अपने आप को चलता फिरता देखिए और इमेजिन करिए कि किसी पार्ट में अगर कहीं भी अनहेल्दी पैटर्न आपको आए हुए हैं, कहीं कोई गांठ है, कहीं इन्फेक्शन है, कहीं कोई पेन है, या फिर कहीं पर भी कोई ऐसी, अ, अ, ऐसे सिम्टम्स हैं जो आपको बीमारी के का रूप दे रहे हैं, तो इमेजिन करिए कि सामने जो आप पिक्चर देख रहे हैं उसमें वो सब चीज़ें ठीक हो चुकी हैं। और इन पिक्चर्स में अपनी वैल्यूज़ को भी डालिए, यानी कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है आपके लिए। माइंड हमेशा किसी भी पिक्चर को लेने से पहले या तो पेन देखता है या प्लेजर देखता है। तो कम से कम आप एक प्लेजर डालिए कि अगर मैं हेल्दी बनूंगा तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर माइंड हो सकता है कि उसमें से एक यूनिकनेस को महसूस ना करे और उसको विजुअलाइज ना करे। यही कारण है कि आप दिन भर बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, अनेकों चीज़ों को देखते हैं, पर क्या सब याद रहती हैं? नहीं, पर आप कुछ चीज़ों को याद रख लेते हैं। क्यों? जिनके साथ आप एसोसिएट कर हो जाते हैं, जिनके साथ आपका लगाव हो जाता है, और वो लगाव उन चीज़ों के साथ हमेशा होता है जिनके साथ आपका एक यूनिकली रिश्ता बनता है। कोई भी चीज़ आप यूनिक देखते हैं तो उसे आप याद कर रखते हैं बहुत दिनों तक। बस यही विजुअलाइजेशन में आप कर सकते हैं, यानी कि यूनिक देखते ही आप अपने आप को यूनिक वे में देखिए सामने, किस तरह से आपकी सेहत अगर अच्छी होगी तो आप लाइफ को किस तरह से इंपैक्टफुल बनाएंगे, ये इंपॉर्टेंट है। जब आप सेहतमंद होंगे, जब आप हेल्दी होंगे, तो कौन लोग होंगे जो आपको अप्रिशिएट करेंगे? उनकी आवाज़ों को सुनिए। They could be your family members, they could be your friends, they could be your, uh, forefathers, ancestors even, they could, they could be even your generations. आपके पास और क्या-क्या चीजें होंगी अगर आप सेहतमंद होंगे? आप किन चीजों को अचीव करेंगे, किस तरह से आपका फ्यूचर ब्राइट होगा, किस तरह से आपकी रिलेशनशिप बिल्ड होगी, इन सब चीजों की एक पिक्चर बनाइए और उस पिक्चर में एंटर करिए और अब एक एक सीन को एंजॉय करिए। जब आप इन सीन्स को एंजॉय करेंगे तो आपके अंदर एक फीलिंग क्रिएट होगी, वो फीलिंग बेसिकली आपकी सेल्स तक जाएगी। और आप, आप इमेजिन करिए कि आपके सभी अंग पूरी तरह से उस वंडरफुल पिक्चर्स के साथ एसोसिएट होकर एक छोटा सा सेलिब्रेशन भी कर रहे हैं। सो इमेजिन कर सकते हैं कि आपके अंदर कोई बहुत प्यारा सा एक प्लेग्राउंड है या पिकनिक स्पॉट है जहां पर आप अपनी पूरी फैमिली को, यानी कि फर्स्ट फैमिली को, आप कहेंगे ये फर्स्ट फैमिली कौन है, यानी कि जिसमें आप अपने सभी ऑर्गन्स को पूरी तरह से हेल्दी देखेंगे और इतना ही नहीं, उनको एंजॉय करते हुए देखेंगे। इमेजिन कर सकते हैं कि आपका माइंड, आपका हार्ट, आपके लंग्स, आपकी बोन्स, आपकी लिवर, आपकी किडनीज, आपकी स्किन, आपकी मसल्स, सभी एक दूसरे के साथ मिलकर डांस कर रहे हैं।
और अगर ये विजुअलाइजेशन आप सोते हुए करेंगे और जल्दी उठकर एक बार इन सब पिक्चर्स को कर लेंगे तो इसका इंपैक्ट बहुत ज़्यादा होगा। हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप अपने लिए हेल्थ के पैटर्न को बनाएं तो इसमें बहुत यूनिक पिक्चर डालिएगा, एप्रिसिएशन डालिएगा और अपने आप को लंबे समय तक, लंबी उम्र के साथ खूबसूरत पलों को सेहत के साथ, हेल्थ के साथ जीते हुए देखिएगा। और सडनली अगर आप इसे रेगुलर करेंगे कुछ दिनों तक तो ये पैटर्न्स आपके माइंड में सबकॉन्शियस इम्प्रिंट की तरह पड़ जाएंगे और ये सबकॉन्शियस इम्प्रिंट्स आपकी सेहत को, आपकी सेल्यूलर लेवल पर आपकी हेल्प कर रहे होंगे। So keep enjoying the visualization for your health. Thank you very much and take care.